हेलो दोस्तों, मैं हूं चंदन और आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम आपको बताने वाले हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत कैसे आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों इसी के बारे में इस वीडियो में डिटेल जानकारी दिया जाएगा। और फ्रेंड्स यदि आप भी अभी तक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत आवेदन नहीं किए हैं तो अभी आप आवेदन दे सकते हैं। इसके लिए आपको आना होगा इसकी official site D B T agriculture dot Bihar dot G O V dot in पे। और फ्रेंड्स यहाँ पे जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक लिंक मिल जाएगा, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना आवेदन करे। आपको आवेदन करे वाले बटन पर क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहा है। यदि आप एक C S C V L E है तो सी एस सी पर क्लिक कीजिएगा और जनरल यूजर है तो जनरल यूजर पर क्लिक कीजिएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखेंगे इस फॉर्म को भरने से पहले यहाँ पे ज़रूरी निर्देश दिया गया है, आप चाहे तो एक बार इसे पढ़ लीजिएगा। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे अपना किसान पंजीकरण संख्या इंटर कर दीजिएगा। दोस्तों आप जब रजिस्ट्रेशन करवाए होंगे तो आपको एक रिसीविंग मिला होगा, उसी रिसीविंग के ऊपर किसान पंजीकरण संख्या लिखा हुआ रहता है, उसे डाल देने के बाद सर्च बटन पर क्लिक कीजिएगा। आप फ्रेंड्स देखेंगे आपका किसान पंजीकरण से संबंधित सारा विवरण ऊपर में देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे किसान का प्रकार में रैयत किसान या गैर रैयत किसान सेलेक्ट कर सकते हैं। रैयत किसान का मतलब हुआ आपका खुद का ज़मीन और गैर रैयत का मतलब हुआ किसी और के नाम का ज़मीन। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पे रैयत किसान है तो रैयत किसान को सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेंगे, जिस भी ज़िला से हम बिलोंग करते हैं, जिस भी ज़िला में हमारा खेत होगा फ्रेंड्स हम उसे सिलेक्ट कर लेंगे और प्रखंड यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे। तो हमारा जो भी प्रखंड होगा उसे सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे थाना नंबर, खाता नंबर और खेसरा नंबर और ज़मीन का कुल रकबा यहाँ पे इंटर करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम थाना नंबर इंटर कर देते हैं और उसके बाद खाता नंबर इंटर कर देते हैं। अब खेसरा नंबर यहाँ पे इंटर कर देते हैं। उसके बाद ज़मीन का कुल रकबा फ्रेंड्स हमारा है एक एकड़, तो हम यहाँ पे एक एकड़ इक्वल टू होता है एक सौ डिसमिल, तो हम यहाँ पे एक सौ डिसमिल लिख लिए हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से हम ज़मीन का टोटल हिस्सा लिखेंगे। आवेदक का हिस्सा में टोटल ज़मीन है तो हम टोटल ज़मीन यहाँ लिख सकते हैं। और यदि एक राशि से दो तीन आदमी आवेदन कर रहा है तो यहाँ पे हिस्सा लगा के आप लिख सकते हैं। हमारे पास एक ही रसीद है तो हम यहाँ पे एड न्यू रो पर क्लिक नहीं करेंगे। और फ्रेंड्स जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे फिर से शपथ पत्र में आवेदन की शर्तें दिया गया है, आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं, अन्यथा इस तीनों बटन पर टिक लगा देने के बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब फ्रेंड्स हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ चुका है, उसे यहाँ पे एंटर कर देंगे और यहाँ पे वैलिडेट एंड अप्लाई बटन पर क्लिक करेंगे।
अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारा सभी डिटेल एक बार फिर से ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे चूज फाइल पर क्लिक करके हम अपना रसीद अपलोड कर देंगे जिसका डिटेल हमने यहाँ पे फिलअप किया है। आप चाहे तो रसीद या फिर एलपीसी या फिर ज़मीन का कोई खतियान अपलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम यहाँ जो ज़मीन का रसीद अपलोड कर रहे हैं एक बार आपको बता देते हैं। तो आप फ्रेंड्स यहाँ पे देख रहे हैं ये हमारा ज़मीन का रसीद है, हम इसी को अपलोड कर रहे हैं। और अब फ्रेंड्स यदि आपको रसीद समझने में दिक्कत आ रहा है तो आपको बता दें ज़मीन में थाना नंबर जो होता है वो ऊपर में लिखा हुआ रहता है, ज़मीन का टोटल रकबा यहाँ पे लिखा हुआ रहता है, खाता नंबर और खेसरा नंबर फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा हुआ रहता है। कभी-कभी खाता नंबर और खेसरा नंबर आपको यहाँ पे भी लिखा हुआ मिल सकता है। इसके अलावा खाता और खेसरा नंबर यहाँ पे भी लिखा हुआ मिल सकता है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे भी किसी किसी रसीद में खाता नंबर और खेसरा नंबर पेन से लिखा हुआ मिल सकता है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार आप रसीद को समझ पा रहे होंगे। अब फ्रेंड्स इसी रसीद को हम अपलोड करने वाले हैं। तो और जहाँ पे भी फ्रेंड्स हमारा रसीद होगा वहाँ से हम इसे सिलेक्ट कर लेंगे। रसीद का साइज डेढ़ सौ के बी से कम में पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए। हमने रसीद को सिलेक्ट कर लिया। अब लास्ट में सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। अब फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा आवेदन सक्सेसफुली हो चुका है। इसके लिए हमारे मोबाइल पे मैसेज भी मिल जाता है और यहाँ पे भी लिखा हुआ आ जाता है, प्रिय आवेदक आपका आवेदन स्वीकार कर कृषि समन्वयक को सत्यापन के लिए भेजा जा रहा है। अब यहाँ ओके बटन पर क्लिक करेंगे और प्रिंट कॉपी एक प्रिंट करके अपने पास फ्यूचर के लिए सुरक्षित रख लेंगे।
तो फ्रेंड्स, इस प्रकार आप बड़े आसानी से प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत आवेदन कर पाएंगे और इसका रिसीविंग भी प्रिंट कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।